शिव ने अपने तीसरी आँख कैसे खोली इसके कहानी है भारत में प्रेम और वासना के देवता को कामदेव कहते हैं काम का अर्थ है जबरदस्त इच्छा और वासना वासना एक ऐसी चीज है जिसके बारे में लोग सिधे-सिधे बात करना नहीं चाहते हैं वे इसे किसी और स सुन्दर रूप में बताना चाहते हैं तो प्रेम का नाम दे देते हैं कहानी कहती है कि कामदेव ने एक पेड़ के पीछे छुपकर शिव के रदय पर बान छोड़ा शिव थोड़ा अशांत हो गए उन्होंने अपनी तीसरी आंख खोली जो थोड़ी तेज है गुस्से वाली है इससे उन्होंने काम को जला कर राख डाला आम तोर पर यही कहानी हर किसी को सुनाई जाती है पर जरा आप अपने आप से पूछिए आपकी वासना आपके अंदर जगती है या किसी पेड़ के पीछे सही तो यही है कि यह आपके अंदर ही जगती है वासना सिर्फ वह नहीं है जो स्त्री और पुरुष के लिए हो हर इच्छा वासना ही है चाहे वो शारिरिक संबंद की हो या सत्ता की या फिर पद हैसित की या कोई और मूल रुप से वासना का मतलब यही है कि आपके अंदर अधुरेपन का एक एहसास है किसी चीज के लिए जबरदस्त इच्छा है जिसके कारण आपको लगता है अगर मेरे पास वो नहीं है तो मैं अधुरा हूँ मुझे वो किसी भी तरह से चाहिए ही है इस आधार पर शिव और काम की कहाने का एक योगिक पहलू भी है शिव योग के लिए प्रयास कर रहे थे जिसका मतलब ये है कि वे सिर्फ पूरा होने का ही नहीं बलकि असिमित होने का भी प्रयास कर रहे थे जब उन्होंने अपने तीसरी आँख खोली तो काम के रूप में अपनी खुद की वासना को देखा और उसे जला डाला इसके कारण उनके शरीर में से धीरे धीरे राख बाहर निकली इसे ये पता चलता है कि उन्होंने अपने अंदर उस पहलू का अनुभव किया जो भवतिकता से परे है इससे उनके शारिरिक मजबूर या बाकी न रही तीसरे आंख का मतलब है वो आंख जो सब कुछ देख सकती है पर जो भवतिक रूप में नहीं है आप जब अपने हाथ पर नज़र डालते है तो उसे देख सकते है क्योंकि ये रोशनी को रोकता है और वापस भेशता है अब हवा को नहीं देख पाते क्यो क्योंकि वो रोशनी को नहीं रोकती पर अगर हवा में थोड़ा धुमा हो तो आप उसे देख सकेंगे क्योंकि आप वही देख सकते है जो रोशनी को अपने मेंसे होकर गुजरने न दे रोक ले आप वो चीज नहीं देख सकते जो रोशनी को अपने मेंसे होकर गुजरने देखने का काम करने वाली हमारी दो आँखों का यही स्वभाव है क्योंकि ये सब कुछ स्विकार कर लेती है हमारी ये ग्रहंचिल आँखे बाहर की और ही देखती रहती है तीसरी आँख आपका और आपके अस्तित्व का स्वभाव जानने के लिए आपके अंदर देखने के लिए है ये कोई माथे पर लगा हुवा एक और अंग नहीं है नहीं माथे पर पड़ी हुवी कोई दरार है अनुभव करने का वो आयाम जिससे आप भवतिक तासे परे की चीजों का अनुभव कर सके उसे को हम तीसरी आँख कहते हैं एक और पहलू यह है कि हमारी ग्रहनशील भवतिक आँखों पर कर्म का असर होता है कर्म का अर्थ है, हमारे पिछले कामों की बची हुई यादे हर वो चीज जो आप इन आँखों से देखते हैं, उस पर कर्म का असर होता है आप इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते, किसी को देखने पर आप सोचेंगे वो बढ़िया है वो बढ़िया नहीं है वो अच्छा है वो खराब है आप किसी चीज को उस तरह नहीं देख पाएंगे जैसी वह है क्योंकि कर्मों की यादे आपकी नजर पर और आपकी देखने की योग्यता पर असर डलती है यह आपको सिर्फ उसी तरह सब कुछ दिखाए जैसे आपके कर्म है जैसी आपकी पिछली यादे है जो जैसा है उसे अगर वैसा ही देखना है तो एक जादा गहरी समझ जादा गहरी पहुंच वाली आँख को खुलना पड़ेगा जिस पर यादों की धुल न च्छाई हुए हो हमारी परंपराओं में भारत में जानने का अर्थ किताबे पढ़ना किसी से ज्ञान की बाते सुनना या बस जानकारे इकठा करना नहीं है जानने का मतलब है कि अपने जीवन में एक नई अंदर की नजर को खोलना आप चाहे कितना भी सोचे कितना भी तर्क का सहारा ले वो आपके मन को सब कुछ साफ करके नहीं समझ जा सकता आप जिस तर्क आधारित समझ को तयार करते हैं उसे आसानी से गलत रूप दिया जा सकता है कठिन परिस्थितिया इसे पूरी तरह से गड़बड कर सकती हैं सिर्फ जब आपके अंदर की द्रश्टी खुल जाती है तभी एकदम सही समझ आती है इस दुनिया में को कोई भी परिस्थिती इस समझ को गलत रूप नहीं दे सकेंगे सची तरह से जानना तबी होगा जब आपकी तीसरी आँख खुलेंगी धनिवाद